Hello everyone, welcome back to my channel. आज हम आपके लिए malpua ki recipe लेकर आए हैं। मालपुए सावन के महीने में सभी लोग बनाते हैं और सबको बड़े ही पसंद आते हैं, लेकिन आज हम आपके लिए बिना चाशनी के मालपुए की रेसिपी लेकर आए हैं। इसके लिए हमने आधी कटोरी चीनी ली है और उसमें हमने डेढ़ कटोरी दूध नॉर्मल टेम्परेचर पे जो उसको मिक्स किया है। जो ज़्यादा ना तो ठंडा है दूध ना गर्म होना चाहिए, नॉर्मल टेम्परेचर का दूध होना चाहिए। और इसको ढक करके हम 10-15 मिनट के लिए रख देंगे तो चीनी जो है इसमें अपने आप से घुल जाएगी। अब हम लेते हैं एक दूसरा बर्तन और उसमें हमने एक कप गेहूं का आटा लिया है और आधी कटोरी हमने इसमें ली है सूजी की। और इनको हम पहले विस्कर से अच्छे से मिला लेंगे। फिर जो दूध चीनी मिला हुआ जो दूध है उसको हम थोड़ा-थोड़ा डाल के इसको एक अच्छा सा पतला घोल बनाएंगे। और ध्यान रहे कि पूरा का पूरा दूध एक साथ ना डालें, थोड़ा-थोड़ा करके इसके अंदर हम दूध मिलाएंगे तो इसमें गांठें या गुठलियाँ नहीं पड़ेंगी और ये अच्छा बैटर तैयार हो जाएगा। तो ये देखिए हमारा बैटर बिल्कुल सही हो गया है। अब हम इसमें दो चम्मच सूखे दूध की डालेंगे। ये यहाँ पर ऑप्शनल है, आप डालना चाहें तो डाल सकते हैं, अगर ना डालना चाहें तो आप इसको स्किप कर सकते हैं। इसकी जगह पर आपके पास यदि खोया हो तो आप खोया भी डाल सकते हैं। और आधी चम्मच हमने इसमें डाला है इलायची का पाउडर। इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करके 15-20 मिनट के लिए सूजी के फूलने तक इसको हम रख देंगे। एक बड़े फ्लैट पैन में देसी घी को गरम करें, क्योंकि मालपुए का टेस्ट देसी घी में ही सबसे अच्छा आता है। बाकी आप इसको तेल में भी बना सकते हैं, वो आपकी इच्छा पर है। और इनमें हम इस तरह से एक एक करके इनको डालेंगे तो ये बैटर जैसे ही गिरता है अपने आप ही फैल जाता है। और इनको दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक हमने सेक लिया है। इसी तरह से हम बाकी के भी सभी मालपुओं को तैयार कर लेंगे। इनमें अपने आप से ही ये देखिए जैसे खड्डे से बन जाते हैं, जाली सी बन जाती है, यही इसके टेस्ट को बढ़ाती है।
तो इस तरह से हमने दोनों तरफ से गोल्डन ब्राउन होने तक इन सभी को पका लिया है और इनको घी से बाहर निकाल लिया है। तो ये हमारे मालपुए बनकर तैयार हो गए हैं, जिनको बनाना बिल्कुल ही आसान है। अब हम इनको सर्व करेंगे। इनको हम रबड़ी के साथ भी सर्व कर सकते हैं और खाली इस तरह से भी हम इनको सर्व कर सकते हैं। इसके लिए ड्राई फ्रूट आप अपनी इच्छा के अनुसार कोई भी ले सकते हैं। मैंने यहाँ पर बादाम और खरबूजे के बीजों का इस्तेमाल किया है। अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तो एक लाइक का बटन अवश्य दबाएं और चैनल पर अगर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने मित्रों प्रियजनों में इसको आगे भी शेयर कीजिए। तो मिलते हैं आपसे अगली किसी वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।